केंद्रिय गुरू मंत्री अमिश्या पोंचिया छे पंडित दीन दयाड हॉल पर अनेक कामोना लोकार पन माटे आजे जारे अमिश्या आभी पोंचिया छे त्यार 188 लोकों ने तियो भारतिय नागरीक्ता प्रमान पत्र एनायत कई बाज़ाई रहाँ छे बुखिमंद्री भूब्हेंद्र पटिय पन आ कारीकरमने अंदर उपस्तेत तो भारतमा आश्या मेढवेला लोको ने नागरीक्ता प्रमान पत्र एनायत करवा मावशे अम दवाद राजकोट जलानी अंदर वसेला लोकों ये भारतिया नागरीक्ता मर्षे मीरानबाई फकीरो पाटन ना रहवासी अने हवे दैंने भारत नू नागरिकता प्रहांत अप्रप्राक के फेर होँछिन खुब खुब आभार वाथ होई देशनी आंतरिक सुरक्षा नी के पची देशना लोकों नी बच्चे सामाजिक सवहार्द नी एक तरफ परं सम्वेद ना और बीजी तरफ अपार शावरियने सदत साथे राखी मा भारतीनी सेवामा सदयम करता विरत अने देशनी सुरक्षा माटे नो कॉंप्रमाइज एटिचूड धरावनार माननिय केंद्रिय ग्रु अने सहकार मंतरे श्री अमीद बैशा ने आवों खूब ताईयों ना अदर साथे आवकारिये आजना आ एकिहासी की दिवसे आपना प्रेणा दाई मागर्शन माते भारत मतर्ची जै बहरत मतर्ची जै भारत मतर्ची जै मेरे साथ बुलिए बारत मतागी वंदे बातरम आज के इस एत्यासिक कारेकर्म मेरे साथ मंच पर उपस्तित गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री स्रीमान भुपेंद्र भाई पतेल गुजरात राज्य के आरोग्यमंत्री स्रीलिशिकेश भाई सहकारिता मंत्री जग्दीश विश्वकर्माजी मेरे सांसत साथी स्रीमान नरहरी भाई अस्मुक भाई दिनेज भाई और मंच पर उपस्तित पुलिस महानिरदेशक गुजरात श्रीविकास सहाय गुरूवबाब की सचीव निपूना तोरवने जी जिनके तत्वाधान में इनागरिक्ता देने का कारेगरम चल रहा है वो आदरा अगरवाल जी और आज मंच पर बैठे हुए सारे विदायक बाई विदायक बेहने और आज गुजरात भर से कई चिलों से आए हुए सरनात ही अब तक कहलाते थे आज से भारत माता के परिवार में आप लग्षान हो रहाएंगे मित्रो आज मेरे जैसे समाथ जीवन के कारेकरता के लिए एक बहुत भावुक्षान है क्योंकि यह सिर्फ देश के लाखों लोगों को देश में बस रहे लाखों लोगों को नागरिक्ता देने का कारेकर्म नहीं सिये देश में बस रहे लाखों सरनार्थियों को नियाई देने का और अधिकार देने का और पास्ट में भारत सरकार जो कॉंग्रेस पार्टी और इनके साथियों ने चलाई इनकी तुरुष्ट्री करण की नीति के कारण सन 47 से लेकर 2014 तक जो लोग देश की सरन में आएं उनको एधिकार नहीं उनको नियाई नहीं उनकी प्रताडना पड़ोसी देशों में तो हुई तुकि वो हिंदू थे जैन थे बहुत थे सीख थे मगर उनकी प्रताडना अपने देश में भी यहाँ पर भी लाखो करोरो लोग तीन तीन पीडिया हो गई नियाई के लिए तरस्ते रहे मगर ए इंडी एलाइंस की तुर्ष्टी करण की निती ने इस सरनार्थियों को नियाई नहीं दिया और भारतिये जन्ता पार्टी की नेता नरेंद्र मोधीजी ने इनको नियाई दिया मैं आज दिये के बारे में थोड़ा डिटेल बरता ना चाहिए क्यों लाना किसी भी देश का विबाजन धर्म के अधार पर नहीं हो अगर भारत का विबाजन आजादी लेते वक्त दर्म के अधार पर किया और जब भारत का विबाजन दर्म के अधार पर किया तब भायनक दंगे होगा अभी अभी 14 अगस्त को ही पूरे देश ने विबाजन विबिशिका दिन मनाने का काम किया है भारत के करोड़ों लोग ये भूल नहीं सकते कितनी पारवार वेतना जो हिंदू बहुत सीख जैन पाकिस्तान अफगानिस्तान बांगला देश में रहते थे उनको सैन करनी पड़े हम नहीं बोल से परिवार के परिवार उजड़ गए करोड़ों पती अरबों पती हमारे घांधी दाम में रोड पर आकर सबजी बेचने के लिए मजबूर हो इससे ज़्यादा अत्याचार दुनिया में करें और उस्वक्त विवाजन का फ्यस्रा तो किया मगर जब परिणाम आने लगे कॉंग्रेस के सभी नेताओं ने वादा किया था कि पड़ोसी देशों से जो सरनाती आते हैं हिंदू आते हैं बहुत आते हैं सीख आते हैं जैन आते हैं उनको नागरिट्टा दी जाएगी एको भारत अपने हार स्वागत पर नाभी चाहिए नेने कोंग्रेस के नेताओं नहीं गिया था मगर जैसे जैसे चुनावाया वोन नेने से मुकरते गए संसेतालीस में किया हुआ वादा अर्तालीस में किया हुआ वादा पचास में किया हुआ वादा जवालाल महरू ने किया हुआ वादा महात्मा गांदी का हवान क्यों कि उनको लगा कि इनको नागरिक्ता देंगे तो हमारी वाट मेंक नाराज हो जाए पर्तुष्टी करण के कारण यह लाखो करोडों लोगों को नागरिक्ता से बंचित है इससे बड़ा कोई पाप नहीं हो सकता है इससे बड़ा कोई वह वहां से भाग कर आए प्रताण मा जहल कर आए अपना परिवार कई लोगों ने गवाया कई माता वो बेहनों के साथ अत्याचार किये गए करोडों की संपति छोड़ कर आए और यहां आए यहां उनको नागरिक्ता भी नहीं 47 से मोदी जी प्रधान मंत्री बने तब तक 47 से 19 और 19 से 24 यात्रा इस देश का इतियास हमेशा आए जिन जिन लोगों ने सरकारे चलाए उनको पूछना चाता है क्या दोस्त है इन लोग जो अपनी बेहन बेटियों को बचाने के लिए है अपनी संपति को अपने धर्म को अपने सोमान को बचाने के लिए है वो क्यों भारत के नागरिक नहीं बनते एक और तो सिमा से आपने गुसपेट कराई करोड़ों गुसपेट्यों को आने दिया अवही दुरूप से उनको नागरिक बना दिये और जो कानूम को मानते हैं आपको application की उनको कहते हैं कानूम में इसकी चगर नहीं है कानूम लोगों के लिए होता है कानून के लिए लोग नहीं होते हैं हमने 2014 में बादा किया था कि अगर भारतिय जनता पार्टी को मेंडेट मिला तो हम सी ये लाएंगे और 2019 में सी ये लेटा करोड़ों हिंदु करोड़ों जैन बहुत सी जिनको न्याय नहीं मिला था उनको न्याय देनी की सुबाद है मैं आज इस मंच से पस्टता से कहना चाहता हूं मैं काफी समय चुप रहा हूं एक कानून पारित हुआ था 19 में 19 में कानून पारित होने के बाद भी सबको भड़काया गया किस से मुसल्मानों को अन्याय होगा मुसल्मानों की नागरिक्ता चली जाएगा मैं अधी से स्पष्ट करना चाहता हूं मेरे मुस्लिम भायों बेलों की ये कानून में किसी की नागरिक्ता लेने की कोई प्रोवीजन नहीं एक कानून नागरिक्ता देने का कानून अभी हमने दी इनके चेहरे देखें हमारे ही देश के लोग हमारे ही देश में निराश्रिक बनकर रह गए इससे बड़ा दूर्भाग्य और विडमना क्या हो से इतने सालों तक तुरुष्टी करन की नितिक के कारण ये नहीं हो पाया था नरेंद्र मोदी जी ने 19 में कानून लाने का फैसला दिया और मुझे संसद में वो कानून को पारीत करने के लिए रखने का श्रुष्टी आज एक 188 परिवार या खुशाल खड़े हैं क्यों नहीं मिला भी 19 से 24 हमको देश में दंगे करा है अर्प संख्यकों को बिर्काया गया और मैं आज पश्टता के साथ कहना चाहता हूं यह फैय फेलाई गई तो किसी की नागरिक्ता नहीं जाती हिंदू बहुत सीख जैंग जो सर्णार थी मेरे भाईबे नाये हैं उनको नागरिक्ता और संद्मान देने का पारेता है अधिकार और आज भी कुछ राजय सरकारे हैं जो लोगों को गुम्राह कर रहे हैं मैं मंत से देश बर के सरणारती भाईयों को कहता हूं कि आप बेजिजक एप्लिकेशन करिए नागरिक्ता प्राप्त करिए आराम से करिए इससे पास्ट में अगर आपने आपकी नौकरी है तो वो हो रहेगी आपका मकान है वो आपके नाम परिए गाए आपके सारे काम जो है वो रिट्रोस कर्थी उभेट से सब्सक्राइब को पाड़न दिया तो पाड़न इस दिये लिया है कि सरकार के कारण है तेरी हूं आपके खारण नहीं हूं मैंने अभी बेहन को पूछा कब आई है तो पचानवे मैं पचानवे से अब तक किस ने देरी की वो तो तुरंट चाहती थी मैं भारत की नागुरित कुर्ण अगर किसने नहीं बन दो सरकार में इसलिए सिटीजन्शिप एमेंडमेंट एक लाना पड़ा और आज मुझे बड़ा दिल में बहुत संतोस है कि मेरे ही राजय में आज 188 परिवार ま भारती के परिवार बनकर हमारे भाई बैन वेंदकर हमारे साथ सर्मां जाहता हूं देश भर के सरनारती भाई भैन्यों को किसी खुstra करें कोई भी पार्टी करें आपको न्याय देने के लिए है आपके साथ जो अत्याचार हुए है इसकी चमा के साथ परिमार्जन के लिए आपको संद्मान देने का कानूँ जो विवाजन की गुपीशिका को छेले हैं और बाद में भी जो वहां रहे हैं आज हमें पूछते थे संद्में उपक्स के मित्रव क्यूं यह कानूं क्यूं ऐसा हुए मैं आज उनको कहना चाहिए जब विवाजन हुआ तब बांगलादेश में 27 प्रतिशत हिंदू था 27 प्रतिशत हिंदू यहां आये जब अपने इच्छा के नुसार अपने धर्मों में जिने का अधिकार नहीं है क्या अगर पडोस के देश में अपने स्वमान के साथ जी नहीं सकते हमारी सरण लेकर आते हैं तो हम क्या करें हम मुक्दर्सक बनकर बैठ नहीं सकते नरेंद्र मोधी सरकार है आपको न्याय मिलगा और चुरू और सालों से इस सरनाथियों की मांग्ति 19 में मोधी जिने अपने ध्रड़ राजनिती की इच्छा सकति के कारने रसला दिया कानून पारित हुआ अंदोलन हुए कुछ गते हमसत गटनाय भी हुई जो हुआ हुआ अंता तो गत्वार चौबीस के चुनाओं के पहले हमने घुर्स बनाकर पटिधार दे दिया और आप सभी का रदय से भारत माता की संतान इनाति इस देश में मैं स्वागत करता हूं और बड़े संमान के साथ आप्योंगे इसके में स्वागत की जब भारतिये जनता पार्टी ने उनको देश के प्रदानुंत्रिपत के उमिद्वार के रुप में नामित किया तब मोदी जी ने इस देश की जनता को कहा था कि इस देश का लोकतंत्र परिवारवाद से पीड़ी थे जातिवाद से पीड़ी थे तुरुष्टी करण से पीड़ी और भ्रष्टाचार से पीड़ी ए चारों नासूरों को नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में उखाडने के लेक अथक परिवारवाद के खिलाब 15 आगस्तों उन्होंने घोष्णा की अपिल की है कैसे एक लाक auto रातनीती में जुड़े जिनके परिवार में से कोई कोई राद निति में कोई राद निया फिल की परिवारवादी पार्टियों को घोर पराज़े भी देश की जनता ने घोर पराज़े दिखाया लिए प्रश्णाचार के खिलाब भी जंग किया जातिवाद के खिलाब किया उन्हेंने जातिवाद के नाशूर को समाप करने के लिए चाल जातियां गोशित की एक घरिप एक महिला एक हुआ और एक किसां एक चाल जातिव में ही पूरा देश बटा हुआ है एक नए प्रकार की राद नितिक फिल्चों भी उन्होंने देश के सांब और उन्होंने तुरूष्ट्री करन की रादनिति को भी तिलान जोगी देवी इस देश के कई मसले असे अटके पड़े थे राम मंदिल का मसला आटका थे साड़े 500 साल से अच्भव्य राम मंदिर अवेध्या में बनाने का काम किया अरंजेग ने तोड़ा हुआ कासी विश्वनात का मंदिर फीर से बन गया मंमत वेगडा ने तूड़ा हुआ हमारा पावगार के सक्ति पिक्ता भी देश में त्रिपल तलाक को समाप्त करने का का काम भी कि नरेंद्र मोधी जिने किया अतांक की फ्यक्तरी जी सोच के कारण जन्मित थी जी सोच के कारण चलती थी वह सोच को पोशन करने वाला धारा 370 नरेंद्र मोधी जिने नाभूत अधिकार से बन्चीत रखने वारा कानूं का संसोधन अठका था वो मैं तुमें पीर से एक बार देश भर के सरणार्थी भाईयों बेनों को अपील करना चाहता हूं इंडिय अलायंस से कॉंग्रेस और उनके साथ ही गुम्राह करेंगे मत डरना मैं देश के गुरू मंत्री नाते कहता हूं को आप अप्लीकेशन कर दो आपको म्याय मिलेगा कोई कॉटकेस नहीं हुआ नागरिक भी बन गए उनके बच्चे एमेले भी बनेंगे शांसर भी बनेंगे वहाईयों जो लोग भुम्राह करें हैं उनको मालूम होना चाहिए कि आप इनके साथ हम्याय करें आपने तो हिम्मत नहीं थी वॉट बेंक के कारण कानून लाने की मोधी जी लाए हैं कम से कम इसका इंप्लिमेंटेंशन करने का करने के लिए हमारा समर्थ है मिक्रो आज मुझे अत्यंत खुसी है बहुत बड़ा दीन है आज मेरे लिए कि मेरे ही गुजरात में 188 परिवार जो आज तक सरणार थी थे अब भारत माता की संतां बनकर हम सब के साथ चियेंगे गंबरों के बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं गुजरा सरकार और जंगर्ना का कार्याले दोनों ने इसके लिए बहुत तेजी से काम किया है अच्छे पैसले करें हैं और इनको न्याय दिला है उन लोगों को भी बहुत बहुत बढ़ाई और सुपकाना लेकर मेरी बात समाब करता है मेरी साथ जोर अवाद से जो लोग पुष्टी करन कर रहे हैं इनके बहरे कानों तक पहुचे ऐसी वाद से बुलिए भारत मतागी ये भारत मतागी ये वंदे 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 वंदे